समाजशास्त्र MA final paper first, इसका नाम है THEORETICAL PERSPECTIVES IN SOCIOLOGY। इसको हिंदी में बोलेंगे समाजशास्त्र में सैद्धांतिक परिप्रेक्ष्य। क्वेश्चन आंसर ट्वेल्व, यानी कि क्वेश्चन प्रश्न उत्तर बारह। तो यहाँ पे देखते हैं प्रश्न उत्तर जो बारह है, यहाँ पे संघर्ष की भूमिका विघटनकारी ही नहीं बल्कि संगठनकारी भी होती है, इस कथन की व्याख्या कीजिए अथवा संघर्ष संप्रदाय में कोजर के योगदान का उल्लेख कीजिए। इसका आंसर देखते हैं यहाँ पे संघर्ष एक सर्वव्यापी प्रक्रिया है जो विश्व के सभी समाजों एवं युगों में निरंतर रूप से चलती रहती है। विश्व में कोई समाज ऐसा नहीं है जहाँ संघर्ष ना हो, चाहे कोई सरल समाज हो या जटिल समाज, सभी में संघर्ष पाया जाता है। यदि ऐतिहासिक आधार पर देखा जाए तो ऐसा कोई युग नहीं रहा है जो संघर्ष से अछूता रहा हो। समाज में अनेक वर्ग पाए जाते हैं अथवा यह कह सकते हैं कि धर्म, जाति, संप्रदाय, भाषा, क्षेत्र, आर्थिक स्थिति, प्रजाति इत्यादि आधारों पर समाज अनेक वर्गों तथा उपवर्गों में विभाजित हो जाता है। इन वर्गों के बीच समानताएँ नहीं पाई जाती हैं, वरन इनमें अनेक आधारों पर असमानताएँ तथा विषमताएँ भी उत्पन्न हो जाती हैं। ये असमानताएँ विभिन्न वर्गों के लिए कभी-कभी तनाव का कारण बन जाती हैं। ये तनाव जब उग्र रूप धारण कर लेते हैं तो इनके बीच संघर्ष उत्पन्न होता है। संघर्ष समाज पर सकारात्मक तथा नकारात्मक दोनों ही प्रकार के प्रभाव डालता है। जहाँ संघर्ष हिंसा को जन्म देता है, वहीं संघर्ष समाज में एकता भी स्थापित करता है। वह इस रूप में कि संघर्ष के समय एक वर्ग या समूह के लोग एक हो जाते हैं। नेक्स्ट हेडिंग है यहाँ पे कोजर का सामाजिक संघर्ष सिद्धांत। लुइस कोजर ने सामाजिक संघर्ष सिद्धांत की अपनी पुस्तक the functions of social conflict में में प्रस्तुत किया है। कोजर का कहना है कि सामाजिक संघर्ष की भूमिका विघटनकारी ही नहीं संगठनकारी भी होती है। अगर संघर्ष के परिणामों को ध्यान में रखा जाए तो सामाजिक संघर्ष के संभावित स्वरूप प्रकट होते हैं। एक वे जो संगठनात्मक परिणामों को जन्म देते हैं और दूसरे वे संघर्ष जो विघटनात्मक परिणामों को जन्म देते हैं। अतः कोजर के अनुसार यह सोचना कि संघर्ष में सदैव समाज की हानि होती है गलत है। संगठनात्मक में एकता व संगठन भी पनप सकता है। ये तब होता है जबकि संघर्ष कर रहे विरोधी पक्षों की समान आस्था समाज के कुछ आधारभूत मूल्यों में होती है। कोजर का कहना है कि आज की सरकारें अत्यधिक संगठित होती हैं और हिंसात्मक संघर्ष को कहीं अधिक हिंसा से दबाती हैं।
अतः संघर्ष करने वालों को संघर्ष की भारी कीमत चुकानी पड़ती है। आज के जनतांत्रिक समाज में समझौतावादी और अदालती कार्यवाही के इतने अत्यधिक विकल्प खुले हुए हैं कि संघर्ष करने वालों को संघर्ष की भारी कीमत चुकानी पड़ती है। आज के जनतांत्रिक समाज में समझौतावादी और अदालती कार्रवाई के कारण संघर्ष हिंसात्मक रूप धारण हो पाता है। कम हिंसा संघर्ष में सामाजिक एकता बढ़ाती है। इसी आधार पर कोजर्स का संघर्ष सिद्धांत समाज विज्ञान में विशेष महत्व रखता है। कोजर ने प्रकार्यवादी को आलोचना करते हुए कहा है कि संघर्ष समाज का रोग नहीं है, इसे समाज के अध्ययन में उचित स्थान देना है। जो ऐसा नहीं करते हैं वे यथार्थ से मुँह मोड़ते हैं। कोजर ने सामाजिक संघर्ष के स्वीकार मूल मूलक पक्ष पॉजिटिव एस्पेक्ट की विवेचना करते हुए संगठनात्मक और समायोजनात्मक प्रकार्यों के महत्व पर प्रकाश डाला है। कोजर समाज के शरीर संगठन के समान मानते हैं। समाज के शरीर में संघर्ष भी दर्द के समान है। संघर्ष के शांत होने पर समाज पुनर्संगठित होता है। कोजर के अनुसार पॉइंट नंबर वन, समाज विभिन्न अंगों से जुड़ी अवस्था है। पॉइंट नंबर टू, समाज के विभिन्न अंगों में तनाव और टकराव होने पर सामाजिक व्यवस्था असंतुलित हो जाती है। पॉइंट नंबर थ्री, समाज में तनाव, टकराव और असंतुलन के कारण सामाजिक व्यवस्था तितर बितर हो जाती है और धीरे धीरे संगठित भी हो जाती है। संघर्ष से सामाजिक व्यवस्था मजबूत होती है और समायोजित होती रहती है। कोजर का उपयुक्त कथन सत्य ही है कि समाज की व्यवस्था में जितना अधिक लचीलापन होगा, उतना ही संघर्ष द्वारा सामाजिक व्यवस्था अधिक समायोजित होगी। कोजर ने संघर्ष के माध्यम से ही सामाजिक व्यवस्था को विश्लेषण का सिद्धांत प्रस्तुत किया है। डेहरनड्राफ के अनुसार हितों के टकराव से संघर्ष उत्पन्न होता है। इसके विपरीत कोजर के मतानुसार शिकायतों के सुनवाई के विकल्पों के बंद होने से संघर्ष होता है। कोजर का कहना है कि जब दुर्लभ साधनों के विकल्प को चुनौती दी जाती है, तब न्यायसंगत का औरस लेजिमेसी होने के विकल्प को चुनौती दी जाती है, तब प्रश्न उठाया जाता है। समाज व्यवस्था को औरस ठहराने के अनेक सामाजिक यंत्र होते हैं। समझौता, न्यायिक अदालतें, शिक्षा, धर्म, राष्ट्र और योग्यता क्रम के माध्यम से और सत्ता की स्थापना का प्रयास बराबर होता रहता है। नेक्स्ट हेडिंग है यहाँ पे संघर्ष के कारण। कोजर ने संघर्ष के निम्न कारण बताए हैं। हेडिंग नंबर वन, कोजर ने कहा कि हितों के टकराव से संघर्ष होते हैं। इसके अनुसार जब तक संबंधों की औसतता बनी रहती है तब तक टकराव होने पर भी संघर्ष नहीं होता। संघर्ष घटना के संबंध में उठाए प्रश्नों की न्याय संगतता पर छिड़क छिड़कता है। हेडिंग नंबर टू है, कोजर के अनुसार संघर्ष के मुद्दे के प्रति जितना भावात्मक लगाव होगा संघर्ष भी उतना ही तीव्र होगा। यानी कि अर्थात जहाँ संबंध आर्थिक घनिष्ठ होंगे वहाँ प्राथमिक संबंधों में मतभेद होने पर संघर्ष भी उतना ही अधिक तीव्र होगा। जहाँ संबंध जितने दूर होंगे वहाँ संघर्ष उतना ही मंद होगा। नेक्स्ट हेडिंग है यहाँ पे संघर्ष के प्रकार। कोजर ने संघर्ष को सामाजिक जीवन को दृष्टि से प्रकारात्मक बतलाया है। संघर्ष संबंधों की निरंतरता और स्थायित्व की दृष्टि से लाभदायक होता है। अन्य समूहों से संघर्ष करने वाले समूह की आंतरिक एकता मजबूत हो जाती है। आंतरिक विघटन को रोकने, व्यवस्था को कायम रखने तथा सामाजिक निमंत्रण स्थापित करने एवं आचरण संबंधी नियमों की स्थापना करने में भी संघर्ष होता है। शक्ति संतुलन में भी संघर्ष की संघर्ष की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। संघर्ष की परिस्थिति नए मित्रों और सहयोगियों की खोज के लिए अवसर प्रदान करती है। अन्य समूहों से संघर्ष करने वाले समूह अपने अस्तित्व के प्रति निरंतर जागरूक रहते हैं। संघर्ष के माध्यम से विरोधी और तनावपूर्ण भावनाओं को व्यक्त करने का अवसर प्राप्त होता है। संघर्ष मानसिक तनाव के निरसन में सहायक होता है। यह समूह के संरक्षण में भी सहायक होता है। विघटनकारी संघर्षों से बचने के लिए समूह ऐसे संघर्षों को प्रोत्साहन दे सकता है जो एकीकरण में सहायक हों। संघर्ष के प्रकार्य की व्याख्या करते हुए कोजर ने लिखा है, संघर्ष बहुधा प्रचलित आदर्शों को पुनः शक्ति प्रदान करने में सहायता करता है अथवा वह नवीन आदर्शों की उत्पत्ति में योगदान करता है। इस दृष्टि से संघर्ष नवीन परिस्थितियों के अनुकूल आदर्शों का सामंजस्य करने का तंत्र है। यह गतिशील समाज संघर्ष से लाभ उठाता है क्योंकि इस प्रकार का तंत्र है। एक गतिशील समाज है जो संघर्ष से लाभ उठाता है क्योंकि इस प्रकार का व्यवहार आदर्शों की उत्पत्ति और परिष्कार करने में सहायता करके परिवर्तित दशाओं में इसकी निरंतरता का विश्वास दिलाता है। संघर्ष के परिणामस्वरूप जो शक्ति संतुलन प्रकट होता है उससे आदर्शों की उत्पत्ति होती है। कोजर की उपयुक्त मान्यता यह सिद्ध करती है कि सामाजिक जीवन का कोई स्थायी दृढ़ आधार नहीं है, बल्कि वह कामचलाऊ संधियों और गठबंधनों का निर्भर है। रेक्स के विचार से कोजर को यह मान्यता वैसे ही है जैसे अमेरिकी कांग्रेस की राजनीति की चलती फिरती व्यवस्था। रेक्स ने कोजर के इस विचार की भी आलोचना की है कि संघर्ष सुरक्षात्मक कवच है। रेक्स के विचार से यह कर्ता के लक्ष्य का विस्थापन है जिसमें वह असंतोषजनक परिस्थिति का समाधान करने की अपेक्षा उससे उत्पन्न तनाव का निरसन कर देता है। रेक्स के अनुसार कोजर की यह मान्यता है कि पार्सन्स के आदर्श शून्यता के विचार के समान है, जिसके अनुसार एक निराशा या असफल कर्ता कुछ विकल्पों में से चुनाव करता है। कोजर के इस सिद्धांत में इस महत्वपूर्ण तथ्य की उपेक्षा की गई है कि कर्ता अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए और अधिक सशक्त प्रयास कर सकता है। यह भी आवश्यक नहीं है कि इस प्रयास से उसका मानसिक संतुलन बिगड़ जाएगा या वह दुविधा में फंस जाएगा।